पंचायत चुनावों की तयारी पूरी तरह से जोरों पर है। पंचायत द्वारा एक पनिहरा बनाया गया था। उसे इतना आकर्शक बनाया गया कि वह लोगों में एक चर्चा का विशय बनके रहे गया। रास्ते से आने वाले जाने वाले सभी लोग वहां पर पानी पीने के लिए रुखते और फोटो खीचवाते हैं। सोशल मीडिया पर भी इसके काफी चर्चे देखने को मिल रहे थे। आखिर जहां पर सरकार लाखो रुपे खर्च करती है तो वहां पर पंचायत प्रतीनिधी द्वारा उस काम को सही धंग से क्यूं नहीं करवाया जाता। अगर सभी प्रधान इस तरह काम करते हैं तो उनके पंचायतों में भी लोग उनके कार्यकाल को हमेशा ही याद रखेंगे। वह काफी सुंदर और आकर्शक है। उन्हुने कहा कि यहां पर जो भी लोग घूमने के लिए आते हैं वह सारे इसकी सुंदरता के कायल हो जाते हैं। यहां से आने जाने वाले लोग यहां पर पानी पीते हैं. एक तो यह मुख्य मार्ग पर बना है साथ ही जहां से उपर और नीचे को पैदल रास्ता भी है. लोगों के लिए यहां पर बैठने के लिए बहुत सुंदर स्थान बनाया गया है. उन्होंने कहा कि हर पंचायत प्र कहा कि सभी पंचायत प्रतिनिदी को चाहिए कि वह भी इसी तरह इमांदारी से कार्य करें ताकि लोग उन्हें हमेशा ही याद रखें। आर्यार टाइम्स के लिए डलहौजी से सलीम खान की रिपोर्ट। जिन उन्हें इतना अच्छा काम किया और हम लोगों को इसका फाइदा मिला। अरजगा बने तो अच्छा होता है। काम करवाएं जाएंगे जो पंचाइतों में नजर भी आएंगे। पहले होता था छोड़-छोड़े काम होते थे तो पता नहीं होता था रास्ते मन गए कभी डंगे मन गए। अब हम सरकार जो है बड़े काम करवाना चाहती है। हमें खुश है कि सार में बड़े एक पंचाइत में चार अच्छे बड़े काम करवाएं जाएंगे। मैं तो दूसरी पंचाइतों से भी अपील करना चाहूंगी कि ऐसा ही काम करवाएं जिसे उपरधानों का नाम भी रोशन होगा और उस पंचाइत का नाम रोशन होगा और अच्छे काम करवाएंगे तो लोग भी याद करेंगे।